हेलो दोस्तों, हाई फाई स्टडी में आपका स्वागत है। आज हम क्लास 9 के एक्सरसाइज 1E के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। वन डी तक हम सॉल्व करवा चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के देख लीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है क्या, rationalise the denominator of each of the following, मतलब इसके डिनोमिनेटर को आपको रेशनलाइज करना है। तो रेशनलाइज कहने का क्या मतलब, तो रेशनल नंबर मतलब सीधा सा बात है कि रेशनलाइज मतलब रेशनल नंबर समझेंगे। तो रेशनल नंबर क्या होता है, पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है, पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है। और क्यू नॉट इक्वल टू क्या होता है, जीरो होता है। मतलब कहने का यह सीधा सा मतलब कि हमारा जो डिनोमिनेटर होगा उसको रेशनल नंबर में चेंज कर देना है। तो चलिए देखते हैं कैसे चेंज किया जाता है। आपका दिया गया वन बाई रूट सेवन, क्या दिया गया, वन बाई रूट सेवन। तो क्या ये जो वन बाई रूट सेवन है, ये वन बाई जो रूट सेवन है, इसमें देखिए पी हमारा क्या है, तो वन हो गया, और क्यू हमारा क्या है, तो रूट सेवन हो गया। तो क्या ये जो क्यू है वो आपका रेशनल नंबर है? तो बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो है रूट के अंदर है, ये कहाँ है, रूट के अंदर है, और इसका रूट निकल भी नहीं सकता है। अगर रूट निकल जाता तो रेशनल नंबर में हो जाता, बट इसका रूट नहीं निकल सकता है, इसलिए हमको रेशनलाइज करना है इसके। तो रेशनलाइज करने के लिए क्या करते हैं, जो रूट में दिया जाता है ना, आप उसी से मल्टीप्लाई कीजिए। अगर सिंगल दिया हुआ है तो सेम टू सेम उसी से मल्टीप्लाई कीजिए, और सिंगल के साथ और सिंगल के साथ और भी कुछ है रूट में या ऐसे ही अलग-अलग दिया गया है तो आप साइन चेंज करके मल्टीप्लाई करके आप बना सकते हैं। तो कैसे बना सकते हैं, चलिए हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए वन बाई रूट सेवन था, क्या किया गया है कि रेशनलाइज करने के लिए इस लाइन को देखिए आप, वन बाई रूट सेवन तो वन बाई रूट सेवन है, इसके साथ क्या किया गया, मल्टीप्लाई किया गया है रूट सेवन के साथ। डिनोमिनेटर में जो रूट था उसी को सेम टू सेम उसी से मल्टीप्लाई किया गया है। तो इसका, तो इसमें रूल यह होता है कि जो नीचे काम कीजिएगा आपको ऊपर भी वही काम करना पड़ेगा। तो ऊपर नीचे दोनों साइड क्या किया, रूट सेवन से मल्टीप्लाई किया गया है। तो वन और रूट सेवन का मल्टीप्लाई ऊपर में होगा तो रूट सेवन हो जाएगा, और रूट सेवन और रूट सेवन का मल्टीप्लाई होगा तो नीचे में सेवन हो जाएगा। तो कितना आया answer, root seven by seven आया ना आंसर। तो अब देखिए ये जो क्यू हमारा है, क्यू डिनोमिनेटर को ही बोला था रेशनलाइज करने के लिए, तो ये क्यू आ गया। तो क्यू अब रेशनल नंबर में आ चुका है। कैसे, क्योंकि इस पे रूट लगा हुआ नहीं है, इस पे रूट लगा हुआ नहीं है, रूट नहीं लगा हुआ है तो वो हमारा रेशनल नंबर में होता है। तो यहाँ सीधी सी बात है, आपको बोला गया था डिनोमिनेटर को रेशनलाइज कीजिए तो रेशनलाइज कर दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेकेंड नंबर क्वेश्चन है कि इसमें भी डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है।
तो दिया गया है root five by two root three, इसको रेशनलाइज करना है। तो हम क्या करते हैं कि जो नीचे में यानी डिनोमिनेटर में जो दिया जाता है रूट में, उसी को हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं सेम टू सेम को। तो सेम टू सेम को हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं अभी। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप बढ़ते हैं। तो पहले क्या नीचे में था टू रूट थ्री, नीचे में क्या था टू रूट थ्री, तो ऊपर में भी टू रूट से थ्री से मल्टीप्लाई किया, नीचे में भी टू रूट से मल्टीप्लाई किया। तो ये क्या होने वाला है, रूट फाइव और रूट थ्री, रूट एक रूट वाले को रूट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, तो फाइव और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा फिफ्टीन हो जाएगा, और टू का तो टू ही रह जाएगा। अब ये नीचे में देखिए two root three, two root three और टू रूट थ्री है, तो दोनों एक जैसा है, इसलिए दोनों का क्या कर दिया गया, एक साथ स्क्वायर कर दिया गया। क्या कर दिया गया, स्क्वायर कर दिया गया है। यानी कि टू रूट थ्री हमारा है, उसका क्या किया गया है, तो उसका स्क्वायर किया गया है। इसका क्या वैल्यू आएगा, तो टू और रूट थ्री ये दोनों पर स्क्वायर है ना, तो टू पर स्क्वायर जाएगा तो सिंगल ये फोर हो जाएगा, और रूट थ्री का स्क्वायर जाएगा तो स्क्वायर से रूट थ्री कैंसिल हो जाता है, तो कितना होता है थ्री। तो फाइनली ये कितना होता है हमारा, फाइनली ये होता है ट्वेल्व। तो ये नीचे में ट्वेल्व आ जाता है। अब ये टू से ये कैंसिल होगा सिक्स टाइम्स में, कितने टाइम्स में, सिक्स टाइम्स में। तो ऊपर में बचता है रूट फिफ्टीन और नीचे में बचता है सिक्स। अब नीचे में देखिए कहीं रूट वाला दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा। तो सीधा सा मतलब कि रेशनलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, जो नीचे में रूट वाला होता है सेम टू सेम उसी से ऊपर में भी मल्टीप्लाई करते हैं, नीचे भी मल्टीप्लाई करते हैं, आगे का प्रोसेस फॉलो करते हैं, आंसर आ जाता है। नेक्स्ट थर्ड नंबर क्वेश्चन में है, इसमें भी rationalise the denominator of each of the following. इसमें भी आपको डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है। क्या डिनोमिनेटर देखिए one by two plus root three, अभी देख रहे थे कि सिंगल सिंगल आ रहा था, रूट सेवन आया था, टू रूट थ्री आया था, बट इसमें टू तो है प्लस करके है रूट थ्री, यानी एक साथ दो आया नीचे में, कोई दिक्कत नहीं है। जब दो आ जाए तो हम क्या करते हैं, कुछ नहीं, साइन केवल चेंज करते हैं। अगर प्लस में दिया हुआ हो तो ऊपर नीचे माइनस करके हम मल्टीप्लाई करते हैं, अगर प्लस नहीं दिया हुआ <clears throat> अगर यहाँ माइनस रहता तो हम यहाँ क्या कर देते, प्लस कर देते। सीधी सी बात है कि अगर प्लस माइनस करके डिनोमिनेटर दिया हुआ हो यानी नीचे वाला प्लस माइनस करके दिया हुआ हो तो हम क्या करेंगे, उसके साइन को चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन करते हैं।
तो ये क्या किया गया देखिए यहाँ पर टू प्लस रूट थ्री है, ऊपर में भी किया गया टू माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई, नीचे में भी किया गया टू माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई। तो ऊपर में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम टू सेम वही आएगा, और नीचे में क्या होगा टू प्लस रूट थ्री और टू माइनस रूट थ्री, यानी कह सकते हैं कि ए प्लस बी, क्या कह सकते हैं कि A plus B into A minus B, A plus B into A minus B. अगर का फार्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, किसका फार्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, यानी रूट टू का यानी कह सकते हैं कि टू का स्क्वायर और माइनस में रूट थ्री का स्क्वायर। तो यहाँ देखिए कि किया गया है टू का स्क्वायर, यहाँ टू का स्क्वायर और रूट थ्री का स्क्वायर, ऊपर का वही रह गया, बट नीचे में क्या होगा कि टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा और रूट थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर कीजिएगा तो क्या होगा, कितनी बार आपको ये बात बताए हैं कि रूट वाला का स्क्वायर करते हैं तो स्क्वायर से रूट कैंसिल होके तो वो नंबर हमारा आ गया थ्री। अब ऊपर में तो वही रहेगा, फोर माइनस थ्री कितना बचने वाला है वन, तो वन का तो नीचे में वैल्यू हो या ना हो, फाइनली आंसर क्या आता है टू माइनस रूट थ्री। तो इस तरह से थर्ड क्वेश्चन को देख में भी कहा गया है rationalise the denominator. Question क्या है one by root five minus two, one by root five minus two. देखिए दो, दो नंबर आया ना, तो दो नंबर आया और प्लस माइनस देख लेंगे, प्लस होगा तो माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस होगा तो प्लस के साथ। तो माइनस है तो हम क्या करने वाले हैं ऊपर नीचे रूट फाइव और प्लस टू से क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए चलते हैं स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन करते हैं हम। तो ऊपर में भी किया गया रूट फाइव प्लस टू से मल्टीप्लाई, नीचे में भी किया गया रूट फाइव प्लस टू से मल्टीप्लाई। तो ऊपर में हो जाएगा root five plus two, one से मल्टीप्लाई करने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, और नीचे में वही प्रोसेस हो गया, एक बार हो गया रूट फाइव माइनस टू यानी ए माइनस बी, और दूसरी बार हो गया रूट फाइव प्लस टू यानी ए प्लस बी। तो यहाँ देखिए ए माइनस बी है और ए प्लस बी है, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी का क्या फॉर्मूला होता है A square minus B square. तो ए स्क्वायर यानी रूट फाइव का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर। तो रूट फाइव का स्क्वायर करने वाले हैं तो कितना होता है आप जानते हैं, स्क्वायर से रूट कट जाता है तो फाइव हो जाएगा, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा तो फोर हो जाएगा, तो फाइव में से फोर जाएगा तो क्या बचेगा नीचे वन बचेगा। तो यही हो गया रूट फाइव प्लस टू, यहाँ नीचे में आ गया आपका value five minus four, finally five minus four कितना वन, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन है, फाइनली आपका ये आ गया। फाइव नंबर क्वेश्चन है, इसमें भी डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना है।
Three root two, five plus three root two. तो जैसे ही five plus three root two आपको दिखता है, आपके मन में क्या आता है कि ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप बढ़ते हैं। लिखा गया ऊपर में भी five minus three root two से मल्टीप्लाई किए, नीचे में भी फाइव माइनस थ्री रूट से मल्टीप्लाई किए, ऊपर में वन है तो वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम टू सेम वही रह जाता है। नीचे में क्या है तो ए प्लस बी आएगा। यहाँ देखिए ये आपका ए प्लस बी है, ए माइनस ये बी है, A plus B A minus B का क्या फार्मूला होता है, A square minus B square. तो फाइव का स्क्वायर है तो आप कितना होता है फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब है थ्री रूट टू का स्क्वायर, थ्री रूट टू का स्क्वायर तो आप तो सीख ही चुके हैं एक साथ दो वाले का स्क्वायर कैसे निकालते हैं। तो ये जो स्क्वायर है थ्री के लिए है तो थ्री का स्क्वायर पहले जाएगा तो नाइन हो जाएगा इंटू हो जाएगा। अब ये स्क्वायर से ये रूट टू हो जाएगा तो ये टू हो जाएगा, तो इस तरह से हमारा एट्टीन हो जाएगा। और ट्वेंटी फाइव में से आपको एट्टीन क्या करना है, माइनस करना है, तो कितना होता है सेवन होता है। तो फाइनली आपका आ जाता है कितना answer, five minus three root two by seven. तो क्लास नाइन के एक्सरसाइज वन ई के वन से लेकर के फाइव तक के क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। तो इसमें बेसिकली क्या सीखे, रेशनलाइज करना, डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना। तो रेशनलाइज करने के लिए दो तरीका यहाँ बताया गया है। अगर सिंगल नंबर है तो उसको ऊपर में सेम उसी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, बट अगर सिंगल के साथ एक दो तीन, सिंगल के साथ अगर दो तीन चार पाँच ऐसे करके नंबर है तो आपको क्या करना है, साइन को चेंज करना है, ध्यान देना है साइन पर, और साइन को चेंज करके ऊपर नीचे दोनों साइन मल्टीप्लाई करना है और आगे का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को आपको फॉलो करना है। और अगर मेरे पहली बार विजिट किए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।